आज की इस क्रीम से आपके आंखों के काले घेरे तो दूर होंगे, यानी कि डार्क सर्कल तो दूर होंगे, साथ ही साथ पूरी बॉडी पॉलिशिंग क्रीम है ये। एक बार आप ज़रूर बनाकर देखिएगा और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसका रिजल्ट जो है वो आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलने वाला है। तो इसको बनाने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले लेना है आपको एक चम्मच कोकोनट ऑयल। मैं आपको बता दूं कि कोकोनट ऑयल में विटामिन ई भरपूर मात्रा में होता है और जहां विटामिन ई भरपूर मात्रा में होता है वो हमारी स्किन वाइटनिंग में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। दूसरा, हमने यहाँ पर हल्दी ली है, यानी कि टर्मरिक ली है। आप सभी को पता है कि दुल्हन को शादी के पहले हल्दी की मालिश की जाती है, जिससे उसका शरीर पर बहुत ज़्यादा निखार आता है, वो खूबसूरत दिखने लगती है और हल्दी में एंटीसेप्टिक गुण भी होते हैं। तीसरा जो इंग्रेडिएंट हमने यहाँ पर यूज़ किया है वो लिया है नींबू। नींबू में सिट्रिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है और आम और सीधी भाषा में अगर आपको बताऊं तो नींबू जो है क्लीनिंग का काम करता है। आपने कई बार देखा होगा कि जो हमारे बर्तन धोने की, कपड़े धोने की डिटर्जेंट वगैरह आता है, उन सभी में नींबू की जो प्रॉपर्टी होती है वो इन्वॉल्व होती है, तो नींबू क्लीनिंग का काम करता है। उसके बाद हमने यहाँ पर एलोवेरा जेल डाला है। एलोवेरा जेल जो है वो आपके डार्क स्पॉट को लाइटन करेगा, दाग धब्बों को बिल्कुल फेयर कर देगा, पिगमेंटेशन को रिमूव कर देगा, साथ ही साथ आपकी स्किन से जितनी भी टैनिंग होगी वो सारी रिमूव कर देगा। तो ये वाला जो क्रीम है, फ़िलहाल तो मैं आपको दो चीज़ों पर लगाकर बता रही हूँ। पहला मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपको डार्क सर्कल बहुत ज़्यादा है, आंखों के आसपास काले घेरे बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो आप एक हफ्ता, ओनली वन वीक, एक हफ्ता ही आपको इसे नहाने से पहले दो मिनट तक आंखों के आसपास बहुत अच्छे से मालिश कर लेनी है। एक हफ्ते बाद आप देखोगे कि आप, आपके आंखों के डार्क सर्कल है वो लगभग पूरी तरीके से गायब हो जाएंगे दोस्तों, क्योंकि इसके रिजल्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है, मैंने यूज़ किए हैं, इसीलिए मैं आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। तो आंखों के डार्क सर्कल के लिए ये एक बेस्ट क्रीम है और सबसे बड़ी बात है ये कि इस क्रीम को आप स्टोर कर कर रख सकते हो, एक महीना, एक हफ्ता, पंद्रह दिन, ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा। बस आपको ध्यान रखना है कि आपको जो एलोवेरा जेल है वो फ्रेश वाला नहीं लेना है, रेडीमेड लेना है, तो आप इसे बनाकर रख सकते हो। दूसरी, दूसरा यूज़ मैं आपको हाथों पर कर कर बता रही हूँ। अब मैं आपको ये बता दूँ, इसे आप अपने गर्दन, गले, चेहरे, पैर, हाथ, पीठ, पेट, यानी कि फुल बॉडी पर कर सकते हैं। इसे कह सकते हैं कि ये फुल बॉडी ब्लीच है और फुल बॉडी ब्लीच का ही काम करता है। अगर आप दुल्हन बनने वाली है और मेरा वीडियो पंद्रह दिन पहले भी देख रही हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिन में तीन बार फुल बॉडी पर नहाने से पहले इस क्रीम से बहुत अच्छे से मालिश कीजिएगा। यकीन मानिएगा कि आपको बॉडी स्पा करवाने, बॉडी ब्लीच करवाने पार्लर जाना ही नहीं पड़ेगा। इससे जो स्किन है बिल्कुल डायमंड ग्लो में चमक जाएगी, बिल्कुल डायमंड ग्लो आएगा। अभी मैं आपको इसे रिमूव करके दिखा रही हूँ चम्मच की हेल्प से। आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन में कितना ज़्यादा ग्लो आया है। कई लोग कहते हैं कि दीदी आपकी स्किन तो गोरी है। गोरी स्किन होना एक अलग बात है और स्किन को मेंटेन कर कर रखना बहुत अलग बात है।
तो दोनों ही चीज़ें एक अलग बात है और इसमें रिज़ल्ट बहुत अच्छे आए हैं। अब इससे आप कहाँ कहाँ से काले दाग धब्बे निकाल सकते हैं वो बता सकती हूँ। अगर आपके घुटने, कोहनियाँ बहुत ज़्यादा कालापन है, पीछे गर्दन के पीछे बहुत ज़्यादा कालापन है, फेस पर बहुत ज़्यादा कालापन है, गले पर कालापन है, जहाँ पर भी जितना भी कालापन है वो सब रिमूव हो जाएगा। फुल बॉडी पर मालिश कीजिएगा, क्योंकि जब शादी होती है तो हल्दी की मालिश कोई अच्छे से कर नहीं पाता और ज़रूरी नहीं है कि जब शादी हो तभी हमें अच्छा दिखना है। तो देखिए हमें रिज़ल्ट कितना अच्छा आया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा।